Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Kamini Singh और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का साइंस का सैम्पल पेपर SOLUTION। ये इस वीडियो का पार्ट टू है। आपने अगर पार्ट वन नहीं देखा है तो आई, आप आई बटन पे क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर भी क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम ऑलरेडी कुछ क्वेश्चंस पिछली वीडियो में कर चुके हैं सेक्शन ए के, जो कि वन मार्क के क्वेश्चंस हैं। यहाँ पर हम जो आगे डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें आगे के जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनके बारे में कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं। तो आपको क्वेश्चन पढ़ना है, कुछ दो स्टेटमेंट्स दी होंगी ए और आर, ठीक है। ए यानी कि असर्शन, आर यानी कि रीजन यानी कि कारण दिया होगा और एक अभिकथन दिया होगा। अगर मान लीजिए ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है वो ए का रीजन है, कारण है, तो आप ए को टिक करेंगे। अगर ए और बी दोनों सही हैं और आर करेक्ट रीजन नहीं है तो बी टिक करेंगे। अगर ए सही है आर गलत है तो आप सी टिक करेंगे, या फिर अगर ए सही है, सॉरी ए गलत है और आर सही है तो आप डी को टिक करेंगे। इस तरीके से आपको अगले क्वेश्चंस को करना है। देख लेते हैं असर्शन और रीजन। मुर्गी पालन घरेलू मुर्गियों को पालने के लिए किया जाता है, यानी कि poultry farming is done to raise domestic fowls. तो ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ए हमारा करेक्ट हो गया। अब आर पढ़ते हैं। मुर्गी पालन के उत्पादन में अंडे का उत्पादन और मांस के लिए ब्रॉयलर उत्पादन शामिल है, यानी कि poultry production includes egg production and broiler for poultry meat. बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो क्या ए का रीजन है बी, यानी कि ए जो दिया हुआ था उसका रीजन है, तो बिल्कुल सही है। हमारा इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आंसर ए, मतलब हम ए वाला जो ऑप्शन है उसको टिक करेंगे, राइट। टिक या फिर आप लिख सकते हैं कि ए है, both A and R are true and R is correct explanation for the assertion. Next है स्टेटमेंट और assertion, the states of matter are interconvertible, यानी कि पदार्थ की अवस्थाएँ अंतर परिवर्तनीय हैं। मतलब इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है कि आप सॉलिड यानी कि ठोस से द्रव में परिवर्तित कर सकते हैं, यानी कि लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं, और फिर लिक्विड से आप गैस में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि गैस को तो हम गैस ही कहते हैं, तो गैस में परिवर्तित कर सकते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है, हम स्टेट्स को कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा है the states of matter can be changed by changing temperature और प्रेशर, यानी कि तापमान या दबाव को बदलकर पदार्थ की स्थिति को बदला जा सकता है। तो बिल्कुल करेक्ट है। देखिए सॉलिड को अगर हम गर्म करते हैं तो वो लिक्विड बन जाता है, लिक्विड को और गर्म करते हैं तो वो गैस में परिवर-, परिवर्तित हो जाता है। अगर उल्टा टेम्परेचर को कम करते जाएँगे तो गैस से द्रव और द्रव से ठोस बन जाएगा, ठीक है, टेम्परेचर कम करने पे। ऐसे ही दाब के साथ भी है, तो ये बिल्कुल सही है।
और बी रीजन है ए का, है ना, किस तरीके से आप कन्वर्ट कर सकते हैं वो दिया हुआ है, तो हमारा इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, A. Next question, matter is made up of small particles, यानी कि पदार्थ छोटे-छोटे कणों से बने होते हैं। तो बिल्कुल हम जानते हैं जितने भी पदार्थ हैं वो बहुत ही छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने हुए हैं। सेकंड, हमारे आसपास का पदार्थ तीन अवस्थाओं में मौजूद है, ठोस, तरल और gas. The matter around us exist in three states, solid, liquid and gas. ये भी सही है, लेकिन आप देखिए बी ए जो है वो आर का रीजन नहीं है, ठीक है। पार्टिकल्स के क्यों बने होते हैं उसका आंसर आर नहीं दे रहा है, तो यहाँ जो हमारा आंसर सही होगा वो होगा बी, क्योंकि ए और बी दोनों सही तो हैं पर आर ए का रीजन नहीं है, तो इसीलिए हम बी ऑप्शन को टिक करेंगे या फिर लिखेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं वो पैराग्राफ बेस्ड हैं, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस क्या है, जैसे आपके हिंदी और इंग्लिश में पैराग्राफ आते हैं तो आपको उसके पैराग्राफ के बीच में से ही आंसर मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपके चैप्टर से एक पैराग्राफ दे दिया गया है, ठीक है, और उस चैप्टर के बेसिस पर आपसे सवाल पूछे गए हैं। तो जरूरी नहीं या मोस्ट प्रोबेबली ऐसा है कि आपको जो पैराग्राफ है उसमें अंदर आंसर नहीं मिलेगा, तो आप ये पैराग्राफ पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। सबसे पहला सवाल, what is kharif season period, यानी कि खरीफ मौसम की अवधि क्या है। तो दो तरह के क्रॉप्स होते हैं, एक होते हैं रबी क्रॉप्स, एक होते हैं खरीफ क्रॉप्स। खरीफ क्रॉप्स कब उगते हैं? जब मॉनसून आता है, यानी कि बारिश के मौसम में जो भी आ, फसल उगती है उसे हम खरीफ कहते हैं। रबी सर्दी के मौसम में उगती है या फिर विंटर्स में होती है। तो देख लेते हैं मॉनसून का कौन सा पीरियड होता है। जून टू जुलाई सिर्फ दो महीने तो बिल्कुल नहीं होते हैं। June to October, June to November या फिर जून टू दिसंबर। देखिए नवंबर और दिसंबर में क्या आ जाती है, सर्दियां आ जाती हैं। तो हमारा सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जून से लेकर अक्टूबर तक कौन सा महीना होता है, खरीफ का मौसम कह सकते हैं आप, खरीफ फसल का मौसम। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is rabi season period, यानी कि रबी मौसम की अवधि क्या होती है। तो रबी मौसम की अवधि, सारे ऑप्शंस में आपको नवंबर दिख रहा है स्टार्टिंग, लास्ट जो खत्म हुआ था खरीफ वो खत्म हुआ था अक्टूबर में, नवंबर से स्टार्ट हो जाता है रबी के क्रॉप्स यानी कि विंटर सीजन वाले क्रॉप्स, और ये चलते कब तक हैं, ये चलते हैं अप्रैल तक, यानी कि हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नवंबर से। Next question, plant manufacture their food in sunlight by the process of, यानी कि पौधे अपना भोजन सूर्य के प्रकाश में डैश नामक प्रक्रिया द्वारा निर्मित करते हैं। तो बहुत इजी क्वेश्चन है।
ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश संश्लेषण या फिर फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस के लिए क्या क्या चाहिए होता है हमें? पहला तो सनलाइट, ठीक है, सूर्य का प्रकाश। दूसरा हमें चाहिए होता है क्लोरोफिल की प्रेजेंस यानी कि हरित लवक। तीसरा है वाटर यानी कि पानी, और चौथा है कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये चार चीजें हमें प्रकाश संश्लेषण के लिए चाहिए होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन खरीफ की फसल नहीं है? तो आपको जितनी भी रबी या फिर जितनी भी खरीफ की फसल है, कोई भी एक आप याद कर लेंगे तो दूसरे आपको याद आ जाएंगे, या फिर कम से कम आपको दो दो तीन तीन एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए कि रबी और खरीफ की फसल कौन सी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, अलसी या फिर लिनसीड। ये हमें सर्दी में मिलता है यानी कि ये रबी की फसल है। बाकी तीनों खरीफ की फसल हैं। हमसे पूछा है कौन सी नहीं है, तो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a rabi crop, यानी कि इनमें से कौन सी फसल जो है वो सर्दियों में नहीं उगती है। तो देखिए ऑप्शन देख लेते हैं, मटर सर्दियों में ही आता है, ठीक है, मस्टर्ड भी सर्दियों में आता है, वीट भी सर्दियों में उगता है। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा soybean, option number B. Next फिर से एक पैराग्राफ दिया हुआ है, इसमें आ, किसके बारे में है ये? सॉल्यूशन और विलयन के बारे में दिया हुआ है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ विलयन, यानी कि विलयन की सांद्रता के बारे में एक पैराग्राफ दिया हुआ है। पैराग्राफ आप पढ़ लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। हम सीधा क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला question, which is not a component of solution, यानी कि कौन सा विलयन का घटक नहीं है। तो सॉल्यूशन के यानी कि विलयन के दो घटक होते हैं, ठीक है, एक होता है सोल्यूट और एक होता है सॉल्वेंट। ठीक है, सोल्यूट यानी कि अगर हम चीनी पानी का घोल लें तो जो हमारा सोल्यूट होगा वो क्या होगा, चीनी, और सॉल्वेंट हमारा क्या होगा, पानी। ठीक है, सोल्यूट को हम क्या बोलते हैं, विलेय, और सॉल्वेंट को हम क्या कहते हैं, विलायक। ठीक है, तो ये हमें ऑप्शन में दिख रहे हैं। पूछा है कौन सा नहीं है, not a component, तो क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन, डिस्पर्स्ड फेज, परिक्षिप्त प्रावस्था। ये किसके पार्ट होते हैं, ये कोलाइड के पार्ट्स हैं। ठीक है, कोलाइड जो हमने पढ़ा हुआ है। Next question, sugar solution is a, चीनी का जो घोल होता है वो किस तरह का विलयन है? तो देखिए, ठोस और तरल का विलयन, या फिर तरल और तरल का विलयन, विषम विलयन, या फिर गैस और द्रव का विलयन। Solution of solid and liquid, liquid and liquid, heterogeneous solution, या फिर solution of gas and liquid. Simple है, चीनी पानी का घोल सबसे पहले तो हेट्रोजेनियस सॉल्यूशन विषम नहीं होता है, ठीक है, कैसा होता है, समांगी मिश्रण होता है ये, यानी कि होमोजेनियस सॉल्यूशन है।
ठीक, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा। नेक्स्ट है solution of solid and liquid, तो चीनी सॉलिड होती है, पानी लिक्विड होता है, ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, तरल और तरल का विलयन भी नहीं होगा, गैस और द्रव, ये है solution of solid and liquid. Next question, which statement is true about the concentration of solution, यानी कि विलयन की सांद्रता के बारे में कौन सा कथन सत्य है। तो हमने जो पार्ट वन है इस वीडियो का, सैंपल पेपर के SOLUTION का, उसमें हमने कॉन्सेंट्रेशन ऑफ SOLUTION डिस्कस किया था। वहाँ हमने डिस्कस किया था कि क्या होता है इसका फॉर्मूला, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ SOLUTION यानी कि सांद्रता किसके बराबर होती है, अमाउंट ऑफ सोल्यूट, यानी कि आपने विलेय का कितना अमाउंट लिया है अपॉन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट, विलायक या फिर विलयन पूरा, ठीक है, अमाउंट ऑफ SOLUTION। तो इसमें हमारा ऑप्शन जो सही हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। तापमान के साथ परिवर्तित होने वाला जो है वो तापमान के साथ परिवर्तित होता है, कॉन्सेंट्रेशन बढ़-, बढ़ता या घटता है तापमान के साथ साथ, तो ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। देखिए अब आपसे ये जो पूछा गया है ये आपके पैराग्राफ से बेस्ड है, राइट। आपको वहाँ पर दिया हुआ था कितना आपने सोल्यूट लिया है, यानी कि कितना विलेय लिया है, ठीक। फिर आपको दिया हुआ था कितना आपने सॉल्वेंट लिया है, यानी कि कितना आपने विलायक लिया है, और उसी की मदद से आप इसका कॉन्सेंट्रेशन पता कर सकते हैं परसेंटेज में, ठीक है। तो हम अगर आप वीडियो को पीछे करके देखें तो आप देखेंगे कि जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें 50 ग्राम चीनी डाली गई थी, ठीक है, और 350 ग्राम पानी का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। और जो हमारा परसेंटेज निकालने का तरीका होता है वो क्या होता है, mass of solute, mass of solute दिया हुआ है आपके पैराग्राफ में, ये भी दिया हुआ है, अपॉन मास ऑफ SOLUTION, ठीक है, mass of solute upon mass of solution multiplied by 100। Mass यानी कि द्रव्यमान, हिंदी में भी देख, बता देती हूँ मैं, द्रव्यमान किसका, विलेय का और विलायक का, सॉरी विलयन का, यहाँ पर विलयन की बात हो रही है, ठीक है, SOLUTION यानी कि विलयन। अब मास ऑफ सोल्यूट यानी कि विलेय का द्रव्यमान सीधा सीधा हमें पता है, चीनी कितनी थी 50 ग्राम, तो हम लिख देंगे 50। यहाँ पर ये दिया हुआ है विलायक, ठीक है, पानी, पानी की मात्रा दी हुई है, लेकिन हमसे फॉर्मूले में क्या है, विलयन है, पूरा का पूरा विलयन, तो क्या हो जाएगा 350 प्लस 50 मल्टीप्लाइड बाय 100, ठीक है, 50 अपॉन 400 इंटू 100, ये कट जाएगा, ठीक है। फिर हम क्या डिवाइड करेंगे, 50 डिवाइडेड बाय 4 करके देख लेते हैं। 50 डिवाइडेड बाय 4, 4 वन जा 4 माइनस वन जीरो, फोर टू जा एट माइनस टू, पॉइंट लगाएँगे, जीरो बढ़ाएँगे, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। हमारा कॉन्सेंट्रेशन या परसेंटेज क्या आ गई? Twelve point twelve point five percent. ठीक है, क्या आ गया हमारा? ट्वेल्व पॉइंट फाइव। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। आपके पैराग्राफ में फॉर्मूला भी दिया हुआ था और आपको कॉन्सेंट्रेशन भी दिया हुआ था। आप वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं। Next is the bigger component of the solution, यानी कि विलयन में बड़ा घटक। दो घटक होते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन में ही हमने देखा था, सोल्यूट और सॉल्वेंट। ठीक है, यानी कि विलेय और विलायक। तो इसमें से ज्यादा वाला कौन सा होता है? ये होता है विलायक। ठीक है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? बी, विलायक। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करके अपने सवाल भी पूछ सकते हैं और आ, बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा। शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें।